हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम विनीत पांडे और आप देख रहे हैं 2Pi classes. बच्चों, force and laws of motion को S CHAND बुक से हम लोग सॉल्व कर रहे थे और आप अपनी बुक में 75 पेज नंबर को अगर ओपन करेंगे क्वेश्चन नंबर 32 तक हमने सॉल्व कर लिया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 33 से इस वीडियो में स्टार्ट करेंगे, बट इसके पहले बच्चों ध्यान से सुनिए, अगर आपने इसके पहले के क्वेश्चंस नहीं देखे, आपको इसका प्लेलिस्ट नहीं मिल रहा है, तो यूट्यूब पे टाइप करिए force and laws of motion S Chand solutions by 2Pi classes, आपको इसका बच्चों पूरा प्लेलिस्ट मिल जाएगा। हर एक क्वेश्चन को बहुत डिटेल में बताया हुआ है, ठीक है स्टूडेंट्स, तो आप उसके सॉल्यूशन देख लीजिए अगर आपको चाहिए। इसके अलावा NCERT और NCERT एग्जाम्पलर को भी आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं, force and laws of motion NCERT solutions by 2Pi classes, force and laws of motion NCERT exemplar solutions by 2Pi classes, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। सो बच्चों क्वेश्चन नंबर 33 कह रहा है, gun of mass 3 kilogram fires a bullet of 30 gram, the bullet takes 0.003 seconds to move through the barrel of the gun and acquires a velocity of 100 metre per second, calculate the velocity with the gun recoils. Okay, यानी कि रिकॉइल वेलोसिटी आपको निकालनी है। तो इसके लिए आप डायग्राम बना लो। सबसे पहले ये गन है बच्चों इस तरीके से, ठीक, बना लेते हैं चलिए। सो ये एक गन है इस तरीके से, और इस गन में ये गन का ट्रिगर है ऐसे, ठीक, और ये देखिए ये बुलेट है इसमें, ठीक है स्टूडेंट्स। अभी क्या है, ये बिफोर फायरिंग का डायग्राम है, ठीक है, नोट कर देते हैं क्या है, बिफोर फायरिंग। अभी हमने फायरिंग नहीं करी है, ओके स्टूडेंट्स, बिफोर फायरिंग। तो बिफोर फायरिंग अगर आप देखोगे तो मास ऑफ द गन कितना है बच्चों, गन का मास कितना है, सपोज गन का मास हम एम वन से दिखा रहे हैं, गन का मास कितना है 3 किलोग्राम। अब गन की बताओ बच्चों वेलोसिटी अभी कितनी, you one, you one क्या है, फायरिंग से पहले गन की वेलोसिटी कितनी है, 0 मीटर पर सेकंड, क्योंकि रेस्ट पे और बुलेट भी रेस्ट पर है। Okay, so mass of the bullet को हमने एम टू से दिखाया है, ठीक है। मास ऑफ द बुलेट कितना है बच्चों, 30 ग्राम, ठीक। अब जैसे ही ग्राम में दिया है मास, तुरंत आप इसको किलोग्राम में चेंज कर लो, ठीक है। सो 30 डिवाइडेड बाय 1000, ग्राम को किलोग्राम में कैसे करते हैं, 1000 से डिवाइड करके, ठीक। ये कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से आ जाएगा आपके पास कितना, थ्री अपॉन हंड्रेड, यानी कि zero point zero three kilogram. Okay students, तो ये मास ऑफ द बुलेट आ गया आपके पास। और you to कितना हो जाएगा, you to मतलब फायरिंग से पहले, अभी बिफोर फायरिंग का केस चल रहा है, ठीक है। फायरिंग से पहले इसकी वेलोसिटी कितनी है बुलेट की, you to, जो कि जीरो है, ठीक। तो अब यहाँ पे एक और डायग्राम बनाइए, जब फायरिंग हो जाएगी, आफ्टर फायरिंग, आफ्टर फायरिंग क्या होगा बच्चों, आफ्टर फायरिंग क्या होता है, ऐसा फायर करोगे, ठीक, गन जो है बुलेट पे फोर्स लगाएगी आगे की डायरेक्शन में, तो बुलेट भी गन पे फोर्स लगाएगी पीछे की डायरेक्शन में, ठीक। यानी कि एक मोमेंटम अगर बुलेट को मिला है तो उतना ही मोमेंटम गन को पीछे की डायरेक्शन में मिलेगा, गन ऐसा करके पीछे जाएगी, ठीक। और गन जब पीछे जाएगी तो गन की जो पीछे जाने की वेलोसिटी होगी उसी को रिकॉइल वेलोसिटी बोलते हैं, वही हमको निकालना है। तो डायग्राम कुछ इस तरीके से होगा, ध्यान से चेक करिए, ये लीजिए, ठीक। ये गन कहाँ जाएगी, पीछे, ठीक। गन का मास अभी भी कितना रहेगा, गन का मास नहीं चेंज होगा, गन का मास अभी भी एम वन कितना रहेगा, 3 किलोग्राम, मास थोड़ी ना चेंज हो जाएगा। और माना कि gun after the firing V one velocity से पीछे जाती है, कितने से, वी वन वेलोसिटी से पीछे जाती है, यही आपको निकालना है, ये वी वन वेलोसिटी है पीछे की डायरेक्शन में, ठीक। और बुलेट यहाँ से निकल चुकी, ठीक है स्टूडेंट्स, सो बुलेट यहाँ से निकल चुकी है, ये देखिए। और बुलेट का मास कितना है, बुलेट का मास थोड़ी ना चेंज हो जाएगा, मास तो बुलेट का उतना ही रहेगा, एम टू कितना रहेगा, एम टू कितना निकाला था, zero point zero point zero three kilogram. अब आप ध्यान से चेक करो, बुलेट कितनी वेलोसिटी से निकलती है बच्चों, बुलेट निकलती है कितनी वेलोसिटी से, 100 मीटर पर सेकंड से, ठीक है ना। So velocity of the bullet after firing को हमने we to से दिखाया है 100 मीटर पर सेकंड, ठीक, ओके। अब यहाँ टाइम का भी कोई मतलब नहीं है, उसको अभी आप छोड़ो, ठीक। अब law of conservation of momentum लगा दो, क्या होता है, momentum before firing is equals to moment, total momentum before firing is equals to total momentum after firing if there is no external force acting on the system. अगर बाहर से कोई फोर्स नहीं लग रहा है सिस्टम पे, सिस्टम किसका है, बुलेट और गन का सिस्टम है, इसको मिला के हम सिस्टम बोलते हैं, ठीक। क्या बाहर से कोई फोर्स लगा? नहीं, जो भी फोर्स वोर्स लग रहे हैं सब इंटरनल फोर्स हैं इसके, मतलब गन ने बुलेट पे लगाया, बुलेट ने गन पे लगाया पीछे की डायरेक्शन में, ठीक। सो यहाँ पर नेट एक्सटर्नल फोर्स कितना है, जीरो है, इसलिए यहाँ पे law of conservation of momentum लगा देंगे, यानी कि total momentum before firing is equal to total momentum after firing, ठीक। So total, total momentum, total momentum before firing, before firing is equals to, is equals to total momentum, total momentum after firing, total momentum after firing. Okay students, अब ध्यान से सुनिए, टोटल मोमेंटम बिफोर फायरिंग कितना हो जाएगा, पहले गन का momentum M one U one, M one U one और plus before firing, I am very sorry, before firing बच्चों गन का मोमेंटम प्लस बुलेट का मोमेंटम, गन का, गन का मोमेंटम कितना एम वन यू वन और बुलेट का मोमेंटम कितना एम टू यू टू, ठीक, M two U two, before firing का मोमेंटम है ये, है ना, दोनों को ऐड कर देंगे, गन का मोमेंटम बुलेट का मोमेंटम। मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी, ठीक। तो mass of the gun into velocity of the gun plus mass of the bullet into velocity of the, uh, bullet, okay. उसके बाद बिफोर आफ्टर फायरिंग क्या हो जाएगा, total momentum M one V one, so M one V one और प्लस एम टू वी टू, ठीक। अब बस यहाँ पे वैल्यू रखो, यू वन कितना है, जीरो है, तो जीरो इंटू एम वन कितना हो जाएगा, जीरो, तो इधर आ जाएगा जीरो और प्लस यू टू भी कितना है, चेक कर लो जीरो, क्योंकि रेस्ट पर है, बुलेट और गन दोनों रेस्ट पर, तो U two zero, zero into M two, M two का मतलब zero point zero three, zero into zero point zero three zero आ जाएगा, जीरो प्लस जीरो कितना हो जाएगा, जीरो, तो इधर आ जाएगा आपके पास लेफ्ट हैंड साइड में कितना, जीरो, राइट हैंड साइड में कितना होगा चेक कर लीजिए, एम वन, एम वन कितना है, थ्री किलोग्राम, ठीक। सो एम वन कितना है, थ्री है, इंटू में वी वन, वी वन आपको निकालना है और plus M two into V two, M two कितना है, एम टू आपके पास जीरो पॉइंट जीरो थ्री, ठीक, कितना है जीरो पॉइंट जीरो थ्री, और वी टू कितना है, वी टू क्या है, बुलेट की वेलोसिटी आफ्टर द फायरिंग कितना है, हंड्रेड मीटर पर सेकंड, ये लीजिए हंड्रेड मीटर पर सेकंड, ठीक। अब यहाँ से पॉइंट हटाओगे, यहाँ दो जीरो आएंगे, यानी कि हंड्रेड आएगा नीचे, और ये हंड्रेड से हंड्रेड क्या हो जाएगा, कट जाएगा, ठीक। और यहाँ से आप आओगे तो नेक्स्ट स्टेप में आपको मिलेगा लेफ्ट में जीरो मिलेगा, राइट हैंड साइड में क्या मिलेगा चेक कर लीजिए, three into V one, three into V one और प्लस यहाँ पे पॉइंट हट गया था, जीरो जीरो थ्री का मतलब थ्री बच गया, ठीक। सो ये थ्री बच गया। अब ध्यान दे बच्चे, नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, ये plus three left hand side transpose करोगे तो जीरो माइनस थ्री, लेफ्ट में क्या आ जाएगा minus three, minus three is equals to three into V one, ठीक। अब ये वाला थ्री मल्टीप्लाई है, इधर जाके डिवाइड कर देगा तो कितना हो जाएगा minus three by three is equals to कितना हो जाएगा वी वन हो जाएगा, यानी कि वी वन बराबर कितना आ जाएगा, वी वन बराबर कितना आ जाएगा, V one is equals to three one ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, वन अपॉन वन वन, और माइनस भूल मत जाना, क्या हो जाएगा माइनस कितना आ गया बच्चों, वी वन की वैल्यू कितनी आ गई, वी वन की वैल्यू कितनी आ गई, V one is equals to minus one metre per second, ठीक। वेलोसिटी की यूनिट क्या हो जाएगी मीटर पर सेकंड। अब मेरी बात ध्यान सुनो, वेलोसिटी के सामने माइनस साइन क्यों आ रहा है, पता है क्यों आ रहा है, ध्यान से सुनो, इसलिए आ रहा है, माइनस साइन यहाँ पर यह दिखा रहा है कि बुलेट की डायरेक्शन जो होगी मोशन की, वो बुलेट कह रहा हूँ सॉरी, गन की मोशन की डायरेक्शन जो होगी, क्योंकि यही रिक्वायर्ड वेलोसिटी है, इतनी वेलोसिटी से गन पीछे जाएगी, तो गन की जो डायरेक्शन है, गन की, गन की जो डायरेक्शन है वो बुलेट के जस्ट ऑपोजिट है। हेयर नेगेटिव साइन शोज, ठीक है, हेयर कॉपी में नोट लगाओ, नोट लगाओ, नोट लगाओ बच्चों, here, here negative sign, velocity जो नेगेटिव में आ रही है, नेगेटिव साइन क्या शो कर रहा है, here negative sign shows, shows, shows motion of the bullet, motion of the bullet नहीं गन, मैं बार बार बुलेट बोल दे रहा हूं, motion of the gun, gun is just opposite to, is just opposite to the direction of motion of bullet, direction of motion of bullet. मानते हो कि नहीं बच्चों, बुलेट किधर जा रही है, इस डायरेक्शन में, और गन कहाँ जा रही है, रिक्वायल होकर पीछे, बुलेट ऐसे गन ऐसे, ठीक, इसलिए साइन माइनस में आ रहा है। बाकी तो आप जब एग्जाम में लिखोगे तो रिक्वायल वेलोसिटी का बस मैग्नीट्यूड ही बताओगे, पहले माइनस में आंसर आएगा, फिर ये वाला स्टेटमेंट लिखोगे ताकि आपके टीचर को पता चल जाए कि माइनस का मतलब आपको पता है, उसके बाद आप लिखोगे hence the velocity which with the gun recoil is, is one metre per second. अब यहाँ पे माइनस में नहीं लिखा आंसर, क्योंकि माइनस के क्या बता रहा है वो हम पहले इनको बता चुके हैं, ठीक। अब देखो इसका part two, the force exerted on the gun man due to the recoil of the gun. बच्चों ये अपने शोल्डर पे इस तरीके से गन रखा हुआ है और गन ऐसे पीछे जाएगी तो इसको एक झटका लगेगा, एक फोर्स लगेगा, ठीक है। उस फोर्स की वैल्यू उन्होंने पूछी हुई है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो उस फोर्स की वैल्यू मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। इसको पहले इतना नोट कर लीजिए, the force exerted on gun man due to the recoil of the gun, ठीक है। गन जो पीछे जाएगी तो कितना फोर्स लगाएगी गन मैन के ऊपर। अब सुनो कितना फोर्स लगाएगी, ठीक है। तो फोर्स की डेफिनेशन आपको न्यूटन सेकेंड लॉ में उसने पढ़ाया था, क्या पढ़ाया था याद है, rate of change of momentum. Okay students, rate of change of momentum is equals to what, is equals to force, ठीक। देखिए न्यूटन सेकेंड लॉ से, सेकेंड लॉ ऑफ न्यूटन से आपको पढ़ाया गया था क्या कि rate of change of momentum is proportionate to force, यानी कि कुछ ऐसा लिखाया गया था आपको, ठीक है। सारा बच्चों पीछे मैंने डिटेल में पढ़ाया है, ठीक है। वहां से फॉर्मूला आया था F is equals to M in the bracket V minus U by T, यही आया था, ठीक है स्टूडेंट्स। इसी को हम क्या बोलते हैं, rate of change of momentum. ये क्या है, ये क्या है, rate of change of momentum. Rate of change of momentum ही किसके इक्वल होता था, फोर्स के इक्वल होता था। अब आपको किस, कौन फोर्स लगा रहा है यहाँ पर, गन, यानी कि गन एक तरीके का फोर्स दे रही है गनमैन के ऊपर, ठीक है। तो फोर्स अप्लाइड बाय गन निकालना है ऑन द गनमैन, ठीक। तो गन फोर्स लगा रही है, इसलिए सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे किसकी रखेंगे, गन की। गन का मास रखोगे, वी और यू, ये क्या है, वी क्या है, final velocity of the gun, U क्या है, initial velocity of the gun, initial मतलब बिफोर फायरिंग, फाइनल मतलब आफ्टर फायरिंग, टी क्या है, कितने टाइम में मोमेंटम में इतना चेंज आया है। अभी बताते हैं आपको डायग्राम बना के, परेशान ना हो। देखो बच्चों, सबसे पहले कॉपी में नोट लगाइएगा, यहाँ पर वी क्या है, यहाँ साइड में लिख दूँ, ये पार्ट टू का आंसर है, ठीक। वी क्या है यहाँ पर, वी है velocity of the gun, of the gun after firing, after firing in time t, in time t, यानी कि टाइम टी में उसकी वेलोसिटी, टाइम टी के बाद उसकी वेलोसिटी कितनी हो जाती है, जैसे ही फायर किया टी टाइम में उसकी वेलोसिटी कितनी हो जाती है, यानी कि ये रिक्वायर्ड वेलोसिटी एक तरीके से वी वन है। तो वी की वैल्यू हम लोग कितनी रखेंगे, जो रिक्वायर्ड वेलोसिटी, क्योंकि भाई इनिशियली तो गन कैसे थी आपकी, इनिशियली तो गन आपकी रेस्ट में थी, बाद में उसकी वेलोसिटी कितनी हो गई और कितने टाइम के बाद हुई, टाइम क्वेश्चन में दिया zero point zero zero three second के बाद, क्योंकि, अ, ब-, बुलेट को इस बैरल में से निकलने में, है ना, ये गन है, ये देखो ये गन है, कहीं पे बना लो गन, ये देखिए ये गन है इस तरीके से, ठीक, और ये इसका बैरल है अंदर, है ना। तो इस बैरल में से बुलेट को बाहर निकलने में, ये जो बुलेट थी अंदर इस तरीके से, बुलेट को बाहर निकलने में कितना टाइम लग रहा है, बुलेट को बाहर निकलने में कितना टाइम लग रहा है, t is equals to zero point zero zero three second. तो बच्चों जितने टाइम में ये बुलेट बाहर निकलेगी, हालांकि टाइम बहुत कम है, फटाक से बुलेट बाहर निकल जाएगी, तो time zero point zero zero three second है, इतने ही टाइम में तो उसके मोमेंटम में चेंज है, क्योंकि जब बुलेट बाहर निकलेगी ना तभी तो वो क्या करेगी, जितने फोर्स से निकली होगी उतना ही फोर्स पीछे देगी गन को, तभी तो गन में वेलोसिटी आएगी, तब और गल-, गन की वेलोसिटी में जब चेंज होगा तभी तो उसके मोमेंटम में चेंज होगा, ठीक है ना। तो कितने टाइम में उसकी वेलोसिटी जीरो से बढ़ के वन हो जाती है, किसकी, गन की। तो जवाब है जितने टाइम में बुलेट बाहर निकलेगी। तो पहले गन की वेलोसिटी कितनी थी, यू थी इनिशियल वेलोसिटी, तो हम लिख देते हैं यहां पर यू कितना है, यू कितना है, यू मतलब क्या है, यू क्या है, यू है initial velocity of the gun before firing, initial velocity of the gun, of the gun before firing, before, before firing, ठीक है स्टूडेंट्स। और ये u कितना था आपका बिफोर फायरिंग में, तो गन रेस्ट में थी, तो इसकी वेलोसिटी कितनी रख देंगे, 0 मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना, कितनी रख देंगे, यहाँ पे आगे लिख देते हैं, कितनी रख देंगे, 0 मीटर पर सेकेंड, क्योंकि बिफोर फायरिंग गन रेस्ट पे थी। और वी वन की वैल्यू तो आपको पता ही है कितनी है, कितनी है, 1, मैग्नीट्यूड के साथ रखिएगा बस, है ना, साइन वाइन मत लगाना माइनस, बस मैग्नीट्यूड रखो यहाँ पे, टेंशन नहीं कोई। और टाइम कितना है, टाइम कितना है, 0.003 सेकंड। अब आई थिंक अब आपको समझ में आ रहा होगा, गन के बारे में सोचो, गन की वेलोसिटी पहले कितनी थी, 0, 0.003 सेकंड में उसकी वेलोसिटी में कितना चेंज आ गया, 1 का, 0 से बढ़ के कितनी हो गई, 1। तो rate of change of momentum निकाल लो इस फॉर्मूले में रख के, ठीक। तो rate of change of momentum ही किसके इक्वल होगा, फोर्स के। तो निकालो F is equals to mass, mass किसका रखेंगे, गन का, क्योंकि हम गन का rate of change of momentum निकाल रहे हैं। तो गन का मास कितना है, 3 kilogram, 3 into in the bracket V कितना है, वी कितना है देखिए बच्चों, वी कितना है, 1 है, ठीक, माइनस यू कितना है, यू कितना है, 0 है, ठीक, डिवाइडेड बाय टाइम कितना है, टाइम है आपका 0.003, okay students second. So F is equals to कितना आ जाएगा, 3 in the bracket 1 minus 0 कितना होता है, 1, ओके, सो 3 इंटू यहाँ आ जाएगा 1 अपॉन में 0.003, तो यहाँ से 3 इंटू 1 होता है 3, अपॉन में 0.003, यहाँ से पॉइंट हटाओगे तो ऊपर 1230 आ जाएगा, ठीक, यहाँ से आ जाएगा 3000 और डिवाइडेड बाय नीचे कितना है, 3 है, 3 वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, वन टू थ्री जीरो, तो यहाँ से कितना आ जाएगा आपके पास 1000 क्या न्यूटन, फोर्स का यूनिट क्या आएगा, न्यूटन आएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इस तरीके से कितना फोर्स गनमैन ने लगाया, गनमैन के ऊपर, अ, कितना बुलेट, अ, गन ने कितना फोर्स लगाया, तो the force exerted on the gunman due to the recoil of the gun is 1000 newton. बहुत जबरदस्त फोर्स है बच्चों, तो इसको अपना कंधा वगैरह सब मजबूत रखना पड़ेगा, नहीं तो उसको बहुत भयंकर झटका लगेगा पीछे। तो आई थिंक अब आपको समझ में आया होगा। ओके स्टूडेंट्स, नोट कर लीजिए। नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं क्वेश्चन नंबर 34, कह रहा है draw diagram to show how a rocket engine provides a force to move the rocket upward. Okay, label the diagram appropriately. तो बच्चों कोई टेंशन है नहीं, देखिए ऐसा करके आप रॉकेट बनाओगे। अब आपको पता है कि रॉकेट में क्या होता है, ये देखिए इस तरीके से, ये रॉकेट में कोई फ्यूल होगा अंदर, तो फ्यूल जब बर्न करेगा तो बाहर गैसेस निकलेंगी इस तरीके से। तो इसको हम फिजिक्स में इस तरीके से समझाएँगे कि गैसेस जितने फोर्स से बाहर निकलती हैं उतना ही फोर्स रॉकेट को मिलेगा अपोजिट डायरेक्शन में। मतलब हम ये बोल सकते हैं रॉकेट ने गैसेस पे फोर्स लगाया इस डायरेक्शन में, ये हो गया एक्शन, तो गैस भी रॉकेट पे इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएगी, ये हो गया रिएक्शन, तो उतना ही फोर्स रॉकेट को मिलेगा और रॉकेट ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव कर जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, इसको एक और तरीके से समझ सकते हैं law of conservation of momentum से। क्या, जब रॉकेट रेस्ट पे था तो गैसेस भी रेस्ट पे थी, रॉकेट भी रेस्ट पे था, ठीक, ये पूरा एक सिस्टम है, ठीक। और नेट एक्सटर्नल फोर्स कितना है, जीरो है। तो हमको पता है कि नेट एक्सटर्नल फोर्स जीरो का क्या मतलब है, बाहर से कोई फोर्स नहीं लग रहा है, ठीक। तो जब किसी सिस्टम में नेट एक्सटर्नल फोर्स कितना होता है, जीरो होता है। नेट एक्सटर्नल फोर्स कितना होता है, जब नेट एक्सटर्नल फोर्स कितना होता है, जब जीरो होता है, तो उस सिस्टम का टोटल मोमेंटम क्या रहता है, कंजर्व रहता है या फिर कांस्टेंट रहता है। ओके स्टूडेंट्स, ठीक। तो बाहर से तो कोई फोर्स लग नहीं रहा है, ठीक। तो जैसे ही रॉकेट में फ्यूल ये बर्न करना शुरू होता है तो गैसेस जब पीछे निकलती हैं, तो जो गैसेस पीछे निकलती हैं उनके पास कुछ ना कुछ मास होता होगा सोचो, और कुछ ना कुछ वेलोसिटी होती होगी, यानी कि जो पीछे गैसेस निकलनी है उसके पास एम इंटू we, यानी कुछ ना कुछ मोमेंटम आ जाता है। अब सोचो जितना मोमेंटम गैसेस के पास आएगा पीछे की डायरेक्शन में, उतना ही मोमेंटम रॉकेट को आगे की डायरेक्शन में मिलेगा। क्यों सर? क्योंकि पहले जब रॉकेट नहीं चल रहा था तो नेट मोमेंटम कितना था, टोटल मोमेंटम कितना था, zero. Sorry, I am very sorry, total momentum कितना था बच्चों, जीरो था। जब रॉकेट नहीं चल रहा था तो टोटल मोमेंटम कितना था, जीरो। क्यों? अरे भाई पूरे सिस्टम की वेलोसिटी जीरो थी तो पूरे सिस्टम का कुछ ना कुछ मास होगा, लेकिन वेलोसिटी तो जीरो है, एम इंटू we कितना आ जाएगा, जीरो, तो टोटल मोमेंटम जीरो था, ठीक। तो जब रॉकेट चल गया और एक्सटर्नल फोर्स कितना है, जीरो, तो अभी भी टोटल मोमेंटम कितना होना चाहिए, जीरो। भाई law of conservation of momentum, total momentum before is equal to total momentum after, ठीक। तो जब रॉकेट चल गया तो सोचो जितना मोमेंटम गैसेस ने गेन किया होगा इस डायरेक्शन में, उतना ही मोमेंटम गेन किया होगा रॉकेट ने इस डायरेक्शन में। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल से मैं आपको समझाता हूं, ठीक है बच्चों। मान लो कि रॉकेट ने यहां इस डायरेक्शन में गेन किया कितना मोमेंटम, let us से 1000, एग्जांपल बता रहा हूं बस, चलो किलोग्राम मीटर पर सेकंड, इतना मोमेंटम गैसेस को इधर मिला, तो उतना ही मोमेंटम आपके रॉकेट को इस डायरेक्शन में मिलेगा। लेकिन जो ऊपर डायरेक्शन में मोमेंटम मिलेगा, मोमेंटम एक वेक्टर क्वांटिटी, उसको माइनस से दिखाएंगे, ये लो 1000 किलोग्राम मीटर पर सेकंड, ठीक। माइनस साइन क्या दिखा रहा है कि दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है, ये वाला प्लस है, ये वाला माइनस है। अब अगर दोनों का ऐड करो कितना आ जाएगा, 1000 में माइनस थाउजेंड ऐड करोगे जीरो आएगा। अभी भी नेट मोमेंटम कितना है, जीरो है। तो इस तरीके से आपको सोचना चाहिए, ओके। अब ये लेबल डायग्राम है एक बच्चों बना लीजिए। यहाँ पर देखिए क्या लेबलिंग करेंगे, इस तरीके से गैसेस निकलते हुए दिखा देंगे। हम लिखेंगे यहाँ पर force with which gas is push downward, ठीक है, एक्शन फोर्स। इन्होंने एक्शन रिएक्शन से यहाँ पे बताया, कोई बात नहीं, आप भी बता दो, क्या दिक्कत है, ठीक। जिस फोर्स से गैसेस बाहर निकल रही हैं, और इसी तरीके से force with which the gases push the rocket upward, उतना ही फोर्स से गैसेस क्या करेंगी, रॉकेट को ऊपर की तरफ पुश करेंगी। ये क्या है, रिएक्शन फोर्स। तो ये वाला आप लेवलिंग करके यहाँ पे डायग्राम बना के एग्जाम में दिखा सकते हो, इस पर आपको मार्क्स मिल जाएंगे। Okay students, correct, so note कर लीजिए। Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर 35। कह रहा है कि name the laws involve in the following situations. कुछ सिचुएशंस दी हुई हैं बच्चों। फर्स्ट सिचुएशन क्या है, कह रहा है कि the sum of the product of masses and velocities of two moving bodies before and after their collision remains the same. Okay, तो देखिए बच्चों ये टू बॉडीज थी, ठीक है, इसका मास एम वन है और इसका मास कितना है, एम टू है। मान लो कि ये you one velocity से जा रही है इस डायरेक्शन में और ये you to velocity से जा रही है इस डायरेक्शन में, ठीक है बच्चों। अब U one is greater than U two है, मान लो U one is greater than क्या है, you to है, तो क्या होगा थोड़ी देर के बाद इसकी वेलोसिटी ज्यादा, ये आके तेजी से इसको टक्कर मार देगी, ये इसका पीछा करते हुए इसको टक्कर मार देगी। तो आफ्टर the collision क्या होता है, ये बिफोर कोलिजन का सिचुएशन है, क्या है ये बिफोर कोलिजन का सिचुएशन है, ये क्या है बिफोर कोलिजन का सिचुएशन है, टकराने से पहले का, और ये टक्कर के बाद का सिचुएशन, दोनों टकरा गए। अब टकराने के बाद फर्स्ट वाली बॉडी का मास तो उतना ही रहेगा, मान लो ये we one velocity से जा रही है, ठीक। अब और दूसरी वाली वेलोसिटी, दूसरी वाली बॉडी कितनी वेलोसिटी से जा रही है, we to velocity से जा रही है, ठीक है ना। टकरा गए, टकराने के बाद इसकी वेलोसिटी we one, इसकी we to हो गई। अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन क्या कहता है, ये क्या है, आफ्टर कोलिजन का सीन है, ये क्या है, आफ्टर कोलिजन। ओके, सो ये हो गया टकराने के बाद का सीन, आफ्टर कोलिजन। अब आप समझ रहे होगे बच्चों, उसने आपसे क्या बोल दिया, उसने आपसे बोल दिया क्या कि the sum of the product of masses and velocities, the sum of what, product of masses and velocity of two moving object before and after is equal. मतलब कि अगर हम दोनों ऑब्जेक्ट के मास और वेलोसिटी का प्रोडक्ट लेके सम कर दें, एम वन यू वन, ये देखिए एम वन यू वन और plus M two U two, तो ये इक्वल होता है किसके, जब टकरा जाती हैं तो उन बॉडीज के मास और वेलोसिटीज के प्रोडक्ट के सम के इक्वल, ठीक है ना। सो एम वन वी वन और plus M two V two. अब बताओ ये क्या है, क्या है ये, क्या है, total momentum before collision is equals to, भाई मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, एम इंटू वी, यानी कि मास इंटू वेलोसिटी, ठीक। सो ये मास इंटू वेलोसिटी किसकी, फर्स्ट ऑब्जेक्ट की, ये मास इंटू वेलोसिटी किसकी, सेकंड की, तो दोनों का सम कर दिया, ये टोटल मोमेंटम आ गया बिफोर कोलिजन और ये टोटल मोमेंटम आफ्टर कोलिजन, ठीक। और सिस्टम पे कोई एक्सटर्नल FORCE नहीं लग रहा है, बाहर से कोई FORCE नहीं लग रहा है, तो हमने law of conservation of momentum में क्या पढ़ा है कि अगर किसी सिस्टम पे नेट एक्सटर्नल FORCE कितना होता है, जीरो होता है, तो उसका total momentum before collision is equal to total momentum after collision होता है, यानी कि नेट मोमेंटम क्या होता है, कंजर्व रहता है उसका, टोटल मोमेंटम क्या रहता है, कंजर्व रहता है, कांस्टेंट रहता है, ठीक। तो बस ये क्या है, law of conservation of momentum. So first वाला क्या हो गया आपका, <clears throat> law of conservation of momentum involve हो गया, ठीक। पार्ट बी देखिए, <clears throat> पार्ट बी में बच्चों क्या बोला उसने आपको, कह रहा body of mass 5 kilogram can be accelerate more easily by a force than another body of mass 50 kilogram under the similar conditions. Okay ठीक है, तो क्या बता रहे हैं बच्चों बी पार्ट में, बी पार्ट में आपको बता रहे हैं कि भाई देखो एक बॉडी आपकी 5 किलोग्राम की, ये कितनी है, 5 किलोग्राम की, ठीक है स्टूडेंट्स, और दूसरी बॉडी कितने की है, दूसरी बॉडी 50 किलोग्राम की, लो दूसरी बॉडी बड़ी है, इसका मास बड़ा है, ज़्यादा है, <clears throat> ये 50 किलोग्राम की, ठीक। अब बच्चों देखो कह रहा है कि <clears throat> body of 5 kilogram can accelerate more easily by a force, by a force, और FORCE यहाँ पे कांस्टेंट है, ठीक, FORCE क्या है यहाँ पर, कांस्टेंट है। चलो कोई कांस्टेंट FORCE फिक्स कर लो, अपने मन से फिक्स कर लो, मतलब वो ये कहना चाहता है जितना FORCE इस पे लगेगा उतना ही इस पे लगेगा, ठीक। तो चलिए देखते हैं बच्चों, तो एक FORCE अपने मन से ले लो, अरे ले लो भाई बेवजह एक FORCE ले लो, मान लो 50 न्यूटन का FORCE इस पे लगता है और उतना ही 50 न्यूटन का FORCE इस पे लगता है। अब बच्चे बोलेंगे सर ऐसा बोला तो है नहीं क्वेश्चन में कि FORCE कितना है। बच्चों आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, दोनों पे FORCE लग रहा है सेम सेम कंडीशंस में। कंडीशन का मतलब जो एयर रेजिस्टेंस वेजिस्टेंस है, जिस सरफेस पे ये चल रही है उसी सरफेस पे ये है, जितना फ्रिक्शन इस पे है, ठीक है, सारी कंडीशन सेम है, ठीक। तो ये देखो अब बताओ फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन, सबको पता है। फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स इज इक्वल्स टू क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक। और यहाँ से अगर एक्सेलरेशन आप निकालोगे तो acceleration is equals to force upon mass, ये मास इधर मल्टीप्लाई था, इधर आके डिवाइड कर देगा, ठीक। तो दोनों कंडीशन में अगर आप एक्सेलरेशन निकालोगे, निकाल लो, यहाँ से एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा, एक्सेलरेशन क्या होता है, फोर्स अपॉन मास, फोर्स कितना है 50 और मास कितना है 5, यहाँ से एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और इस बॉडी में एक्सेलरेशन कितना है, A is equals to F by M, F कितना है 50 और मास कितना है 50, ठीक है। तो आंसर कितना आ जाएगा 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, यानी कि ये, ये लेस एस्केलेट हो रही है, मोर एस्केलेट हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर न्यूटन का कौन सा लॉ लगा है बताइए, यहाँ पे न्यूटन का कौन सा लॉ लगा है, मतलब F is equals to M A से आपने एक्सेलरेशन निकाला है ना, ए की value F is equals to M A से, ए बराबर एफ बाई एम, ठीक। अब F is equals to M A, ये फॉर्मूला कहाँ से आता था याद करो, F is equals to M A कहाँ से आता था, ये आता था आपका कहाँ से बच्चों, ये आता था आपका न्यूटन सेकेंड लॉ से। न्यूटन सेकेंड लॉ क्या कहता था, rate of change of momentum is directly proportional to force applied, ठीक। यानी कि यहाँ से फॉर्मूला निकला था F is equals to M in the bracket V minus U by T, और ये जो V minus U by T होता था इसी को हम एक्सेलरेशन बोलते थे, याद है, एम इंटू यही क्या होता है, एक्सेलरेशन ए होता है, याद है। तो एफ बराबर एम ए से एक्सेलरेशन यहाँ कैलकुलेट किया जा रहा है, और एफ बराबर एम ए कहाँ से आता था, rate of change of momentum is equals to force M in the bracket V minus U by T से, ठीक। यानी कि यहाँ पर क्या इन्वॉल्व है, न्यूटन का सेकंड लॉ इन्वॉल्व है, ठीक है स्टूडेंट्स। सो पार्ट बी का आंसर क्या है, न्यूटन का सेकंड लॉ इन्वॉल्व है। पार्ट सी में आ जाइए, कह रहा है when a person A standing on the roller skates, अगर ये वाला कॉन्सेप्ट आपको रोलर स्केटर्स वाले नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं कि आप हमारा NCERT वाला प्लेलिस्ट देखिए जाके, ठीक है, यूट्यूब पे टाइप करो क्या, force and laws of motion NCERT solutions by 2Pi classes, activity 9.4, ये आपको मिल जाएगा। इसमें इसको हमने डिटेल में बताया हुआ है, अभी तो हम शॉर्ट में बताएंगे। बहुत अच्छी नॉलेज लेनी हो रोलर स्केटर वाले की, अगर आपको रोलर स्केट्स वाले कॉन्सेप्ट की अच्छी नॉलेज लेनी है तो आप इस एक्टिविटी को देख लीजिए हमारे NCERT के प्लेलिस्ट में जाके, ओके। चलिए अब कह रहा है when a person A standing on a roller skates, ये ए रोलर स्केट्स पे खड़ा हुआ है, ये इस तरीके से, ठीक, ये person A and pushes another person B, ठीक है, ये क्या करता है, ये इसको ऐसे पुश करता है, ठीक, ये भी रोलर स्केट पे खड़ा हुआ है दूसरा बंदा भी, ठीक है, ये देखिए इस तरीके से, ये पर्सन बी, ठीक, ये पर्सन बी, ये पर्सन बी, तो इसने क्या किया, इसको ऐसे पुश कर दिया। जब ये इसको ऐसे पुश करेगा तो ये हो गया एक्शन, एक्शन वाले फोर्स से ये तो पीछे चला जाएगा, मान लो ये पीछे चला गया एक्स डिस्टेंस, कितना एक्स, तो क्योंकि इसने किया इसके ऊपर एफ फोर्स लगाया तो ये हो गया एक्शन, ये हो गया एक्शन, तो ये भी इसको क्या करेगा, एक रिएक्शन देगा उसी टाइम, ठीक है, तो ये इस पे भी उतना ही फोर्स अप्लाई करेगा ऑपोजिट डायरेक्शन में, रिएक्शन फोर्स, तो ये भी क्योंकि जितना फोर्स इसने इसको दिया उतना ही फोर्स इसको देगा, तो ये भी उतनी ही डिस्टेंस कहाँ आ जाएगा, पीछे आ जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो देख लीजिए कह रहा है कि when a person A standing on the roller skates pushes another person B also standing on roller skates and makes him move to the right, then the person A himself gets to the left, ठीक है, पर्सन ए लेफ्ट चला जाता है, पर्सन ए राइट, और इक्वल डिस्टेंसेस में चले आते हैं। मान लो दोनों का मास क्या है, सेम है, ठीक है, दोनों का मास क्या है, सेम है, ठीक है। अब उतनी हम डिटेल में नहीं जा रहे हैं, आप जाके एक्टिविटी देखिए। तो आप सीधे यहाँ पे क्या देख रहे हो, एक्शन रिएक्शन लॉ लग रहा है, इसने इस पे किया एक्शन ऐसे, तो इसको मिला इसके द्वारा रिएक्शन ऐसे, तो action reaction law equal and opposite force से acting on two different bodies.
एक्शन इस पे लग रहा है बी पे, और रिएक्शन किसको मिल रहा है, ए को, ठीक, ओके। सो सी वाला क्या हो जाएगा आपका, action reaction law. Action reaction law कहाँ आता है, न्यूटन थर्ड लॉ में, ठीक। सो सी हो गया आपका क्या, Newton third law of motion. Now D part कह रहा है if there were no friction and no air resistance then a moving bicycle would have go on moving forever, ठीक है। कह रहा है कि अगर कोई फ्रिक्शन ना हो, देखो यहाँ पे ये एक साइकिल जा रही है, साइकिल पे हमने पैडलिंग करना बंद कर दिया, ठीक। तो बच्चों अगर यहाँ से कोई एयर रेजिस्टेंस नहीं लग रहा है और कोई भी फ्रिक्शन नहीं है, तो सोचो हमारे पास एक नेट फोर्स इस डायरेक्शन में हमेशा रहेगा, जो हमने पैडलिंग करके, भाई हमने पैडलिंग करी और छोड़ दिया, ये बॉडी इस तरीके से मोशन कर रही है, अब इसको अपोज करने वाला है नहीं कोई, एयर रेजिस्टेंस भी नहीं है, फ्रिक्शन भी नहीं है, तो बताओ इसको कौन अपोज करेगा, कोई नहीं कर सकता इसके मोशन को अपोज, ठीक। तो ये अपने इनर्शिया के कारण क्या करेगी, अपने स्टेट ऑफ मोशन को मेंटेन रखेगी, ये हमेशा स्ट्रेट लाइन में चलती जाएगी। ये न्यूटन का फर्स्ट लॉ है। आपको पता है कि कोई बॉडी अगर स्टेट ऑफ मोशन में है तो वो तब तक स्टेट ऑफ मोशन में रहेगी जब तक उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगाया जाए। तो यहाँ पे कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, इसलिए अपने स्टेट ऑफ मोशन को मेंटेन करेगी न्यूटन फर्स्ट लॉ से, ठीक। सो डी में कितना क्या आ जाएगा आपका, Newton first law of motion is involve here. Okay, note कर लीजिए।